नमस्कार, मैं प्रिया, Patna न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की फटाफट ग्यारह खबरों को। उनचासवीं Patna Annual Golf Championship की हुई शुरुआत। Patna में उनचासवीं Annual Golf Championship की शुरुआत हो गई है। प्रतियोगिता के पहले दिन 200 गोल्फर अलग अलग वर्ग में अपना खेल दिखाते देखे गए, जिसमें ही बाहर के शहरों से भी गोल्फर पहुंच चुके थे। प्रतियोगिता के मुख्य मुकाबले शनिवार यानी कि आज खेले जाएंगे। गोल्फ क्लब के सचिव अरविंद सिंह ने इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि शुक्रवार को लेडीज, सीनियर बच्चे और उनके साथ ही साथ जो जितने भी लोग वहां पर मौजूद हैं, हैंडीकैप्ड के मैच हुए हैं, जिसमें कि एकेडमी के प्रतिभागियों ने भी हिस्सा लिया था। Patna में बनेगा UP Bihar Jharkhand का इकलौता multimodal logisticpark. राजधानी Patna में जल्द ही UP Bihar Jharkhand का इकलौता multimodal logisticpark बनकर तैयार होने वाला है। असम में देश का पहला multimodal logisticpark बनने का काम चल रहा है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री गडकरी ने कहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड इस परियोजना के पहले चरण पर छह सौ चौरानवे करोड़ रुपए की लागत आएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना multimodal logisticpark के तहत देश के पचहत्तर स्थानों पर लॉजिस्टिक पार्क खोलने की फिलहाल योजना है। Digha Bridge सह रेल पुल पर हुआ Speed Trial. उत्तर Bihar को जोड़ने वाली दीघा Rail Bridge पर ट्रेनों का सफर बहुत जल्द आसान होने वाला है, क्योंकि उत्तर Bihar को जोड़ने वाली Digha Rail Bridge पर रेल लाइन दोहरीकरण का काम लगभग पूरा हो गया है, जिसके बाद ही इस रेल सह सड़क पुल पर 110 की स्पीड से विशेष ट्रेन द्वारा ट्रायल किया गया। इस दौरान पूर्वी परिमंडल कोलकाता के रेलवे संरक्षा आयुक्त ए एम चौधरी ने Patna गंगा ब्रिज परियोजना के हिस्से के रूप में गंगा नदी पर पाटलिपुत्र पहले जा घाट के बीच ट्विन सिंगल लाइन के नवनिर्मित दूसरे लेक का निरीक्षण किया। Patna सहित इन जिलों के जेलों में लगेगा जैमर। Bihar Police अब और ज्यादा हाईटेक नजर आ रही है, जिसके तहत ही Patna के बेऊर और हाजीपुर जेल में जैमर लगाने की तैयारी हो रही है। इसके लिए उन्नीस दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए स्वीकृत हो गई है, क्योंकि लगातार ऐसी खबरें मिल रही थी कि मोबाइल के माध्यम से जेल में बैठे कैदी बाहर अपने गुर्गों का इस्तेमाल रंगदारी और कई वारदात करने में कर रहे हैं। इस पर नकेल कसने के लिए जेल में जैमर लगाने की योजना है, जिससे इस पूरे लिंक को तोड़ा जा सके। Patna में मिले कोरोना के चार मामले। Bihar में कोविड 19 के मामलों में लगातार गिरावट जारी है। इसी कड़ी में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर जहां 30 मामलों की पुष्टि हुई, वहीं अगर हम राजधानी Patna की बात करें तो यहां पर कुल मिलाकर चार मामले पॉजिटिव पाए गए, जो कि एक लाख पंद्रह हजार एक सौ अंठानवे सैंपल की जांच के बाद पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं Bihar में एक्टिव मामलों की संख्या दो सौ चौबीस पर पहुंच गई है। गांधी मैदान के सर्कुलर रोड से हटेगा पुलिस द्वारा जब्त सामान। Patna के गांधी मैदान के सर्कुलर रोड से जब्त सामान को पुलिस हटाने वाली है, क्योंकि Patna हाईकोर्ट ने राज्य के पुलिस महानिदेशक को जब्त की गई संपत्ति समेत सभी अवरोधों को हटाना सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। इसको लेकर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने अधिवक्ता शिल्पी केसरी द्वारा दायर रिट याचिका पर सुनवाई की, जिसके बाद ही इस बाबत दिशा निर्देश जारी किया गया है। यानी कि अब यह डीजीपी की जिम्मेदारी होगी कि Patna स्थित गांधी मैदान के सर्कुलर रोड पर पुलिस द्वारा रखे गए जब्त संपत्ति समेत सभी बाधाओं को हटाने हेतु अविलंब कार्रवाई सुनिश्चित करे।
महिला उद्योग संघ का मेला आज से होगा शुरू। महिला उद्योग संघ का मेला आज से ही शुरू होने वाला है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Patna के तारामंडल सभागार में शनिवार से Bihar महिला उद्योग संघ का मेला लगने जा रहा है, जो कि पांच दिनों तक जारी रहेगा। वहीं इस मेले में कुल मिलाकर पचासी स्टॉल लगाए जाएंगे। मेले की सबसे बड़ी खासियत यह है कि मिट्टी का फ्रिज, घड़ा, कुकर के साथ हस्तकरघा के कई उत्पाद देखने को और खरीदने को मिलने वाले हैं। अब Patna के खान सर की मुरीद हुई रवीना टंडन। Patna के खान सर आज किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है, क्योंकि उनके पढ़ाने का अंदाज ही इतना अनोखा है कि आप भी अगर सुनेंगे तो उनके फैन जरूर हो जाएंगे। हाल ही में शादी डॉट कॉम के चेयरमैन अनुपम मित्तल इनके पढ़ाने के अंदाज के कायल हुए थे कि अब रवीना टंडन भी इनकी फैन हो गई है। रवीना ने अपने ट्विटर हैंडल से वही वीडियो शेयर किया है जो हाल ही में अनुपम मित्तल ने शेयर किया था, जिसमें खान सर ने राष्ट्रगान और भारत के भूगोल को समझा रहे थे। रवीना ने वीडियो साझा करते हुए भले ही कोई टिप्पणी ना की हो, लेकिन इस वीडियो को देखने वाले समझ सकते हैं कि रवीना को ये वीडियो कितना पसंद आया होगा। पच्चीस नई इलेक्ट्रिक बसों का जल्द होगा परिचालन। Bihar में जल्द ही पच्चीस नई इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन शुरू होने वाला है। वर्तमान समय की बात करें तो राजधानी Patna सहित मुजफ्फरपुर, राजगीर सहित अन्य शहरों में इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन हो रहा है, जिसके बाद ही अब पूरे Bihar में पच्चीस नई इलेक्ट्रिक बस चलाए जाने की योजना पर काम शुरू हो चुका है। इन नई इलेक्ट्रिक बसों की परिचालन शुरू होने से Bihar के कई शहर इलेक्ट्रिक बस सेवा से जुड़ जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इन इलेक्ट्रिक बसों के चलने से न सिर्फ यात्रियों को सुविधा मिली है, बल्कि शहरों में प्रदूषण का स्तर भी बहुत घटा है। Patna में बस और जेसीबी बुलडोजर में टक्कर। बीते दिन राजधानी Patna में बड़ा सड़क हादसा देखने को मिला, जहां पर एक बस और जेसीबी बुलडोजर एक दूसरे से टकरा गई, जिसमें पांच लोगों के घायल होने की खबर निकल करके सामने आई है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि दीदारगंज थाना क्षेत्र के टोल प्लाजा के पास बस के आगे का हिस्से में जेसीबी बुलडोजर ही घुस गया। इससे बस के आगे का हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया है। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब राजधानी Patna में अनियंत्रित वाहनों के बीच में टक्कर हुई है। ऐसी वारदात पहले भी कई बार हो चुकी है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार चार सौ चालीस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पचास हजार छह सौ चालीस रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो चौसठ हजार एक सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम पंद्रह डिग्री सेल्सियस है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna में सड़कों की व्यवस्था दुरुस्त है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही Patna की खबरों में आज के लिए बस इतना ही। Patna की जुड़ी तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।